तो भाई साब हमारे एक होल डाल रहा है यह का नाम भोल गया हूं लेकिन में इसकी फोटो लगा दूँगा वीडियो में इसका नाम मतलब यो लेबल की फोटो लगा दूगा मुझे इत्ता याद है यह फंगिसाइड है यह डाल रहे हम दूसरा इस्प्रेव है साथ ही हमारा होमिक एसिट नाइंटी एट परसेंट यह टोनिक का काम करता है यह मतलब मुंग या कोई इसी फसल की जड़क की ग्रोथ अच्छी कराता है और 37 में इसको डालने के बाद मतलब फूल फैल और पोधो को अच्छा विचलेशन मिलता है जिससे कि यह अच्छी ग्रोथ करता है और सांका है अच्छी फोड़ता है अब इसके बाद में हम डालेंगे यह हमारा एमोनिय एसीड का टानिक है नपकिसान का यह डालेंगे हम 50 ml प्रती 25 लिटर पानी मतलब 2 ml प्रती लिटर पानी के हिसाफ से हुआ है अब उसके बाद में हमारा जेवरुल ले केसिट का घोले ये एक डिब्बी आती है यह वाली डिब्बी ये एक डिब्बी के हम तीन पावर बना रहे हैं तो यह अमने घोल बना रखा है तो यह हम डाल रहें 50 ml जेवरेलेक एसिट के बाद में हम डालेंगे अब इसमें कि यह हमारी इलमार है जोस बीटा फाइव चालीस एमल के लगों में डाल रहे हम 25 लीटर पानी में कि 340 के बीच में अब चाहिए है उसके बाद में डालेंगे प्रोफनोफास कि पेस से 40 लीटर पानी के इसाब से तो यह हमारा पूरा एक मक्स हो गया है है अब इसके बाद में हम डालेंगे थायो में एकजाइम मच्छर के लिए वो डालेंगे हम 25 लिटर पानी में 30 मिल दो यह हमारे पूरा एक डोस बन चुका है दूसरा इस्प्रे के लिए अब इसका जो रियल टेम आपको चार से पात दिन बाद दिखाएंगे और मिलते अगले वीडियो में जब तक लिए नमस्कार जैहिन जैभारत अब यह देख सकते हैं दबा डाली ती उसके बाद में यह यह का यह हाल हुआ है यह संटर अब वह जाता है दो तिन दिन कर दो कर दिन